दोस्तों, अगर आपका एक बिजनेस है और उस बिजनेस का हिसाब किताब आप अभी भी पेन और कॉपी लेके करते हो, या फिर जितने भी सेल्स इनवाइस आप बनाते हो वो भी आप पेन और पेपर के ऊपर बनाते हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हो यानी कि पेन और कॉपी पे अपने बिजनेस का पूरा हिसाब किताब रखते हो तो आपको हिसाब किताब में बहुत सारे मिस्टेक होने की चांसेस है। साथ ही में आप अपने बिजनेस का प्रोग्रेस रिपोर्ट भी नहीं निकाल पाओगे जल्दी से जल्दी। तो इसके लिए आपको स्विच होना चाहिए कंप्यूटर के ऊपर और कंप्यूटर पे इनवाइसेस बनाना चाहिए। लेकिन कंप्यूटर पे इनवाइस बनाने के लिए एक invoice software की ज़रूरत होती है। तो आज इसी के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूं। मैं लेके आया हूं आपके लिए एक invoice software की इंफॉर्मेशन, hitech billing software. इस billing software का नाम है और इस billing software के अंदर आप सेल्स इनवाइस बना सकते हैं, आप परचेज बिल भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप बैंकिंग का इंफॉर्मेशन रख सकते हैं, आप कस्टमर क्लाइंट की डिटेल रख सकते हैं, साथ में आप प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं और बार कोड्स भी आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। जीएसटी invoices आप ए फोर साइज पे प्रिंट करना चाहते हैं, लेटर पेपर पे प्रिंट करना चाहते हैं या थर्मल प्रिंटर के साथ प्रिंट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। पीओएस invoices भी बना सकते हैं, पॉइंट ऑफ सेल यानी कि कस्टमर आ गया उसको तुरंत बिल देना है आपको, जैसे अलग अलग मॉल में होता है तो वो पीओएस इनवाइस भी यहाँ पे आप बना सकते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें एक ही billing software में यहाँ पे आपको मिलने वाली है। साथ ही में ये billing software जो है पचास invoices आपको Free देता है। अगर आपका छोटा सा बिजनेस हो तो ये फ्री सॉफ्टवेयर है आपके लिए दोस्तों। मंथली फिफ्टी invoices आप इसमें बना सकते हैं जो कि आपको बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। और अगर आपका बड़ा बिजनेस है तो इसे आप खरीद भी सकते हैं। तो चलिए इस invoice software को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना और कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसके कौन कौन से फीचर्स है और डिटेल में अगर आपको जानना है तो इस वीडियो में बने रहिएगा। मैं सतीश Learn More चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। शुरू करते हैं आज का ये invoice software की इंफॉर्मेशन भरा वीडियो। Let's begin. सो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम hitech billing software की इंफॉर्मेशन देख रहे हैं और उसको डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको एक छोटा सा फॉर्म भर देना है। यहाँ पे आप इस फॉर्म पे अपना नाम लिखिए, अपना ईमेल आईडी लिखिए, फिर mobile number, city and what is your business वो लिखिए। आपको स्टार्ट डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। ये सारी इंफॉर्मेशन भरने के बाद जैसे आप स्टार्ट डाउनलोड पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे डाउनलोडिंग सॉफ्टवेयर हो रहा है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है बॉटम में ये डाउनलोड हो रहा है billsoft setup dot E X E. और इसे डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है सेटअप पे और नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसे इंस्टॉल करना है। ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ क्रिएट अ डेस्कटॉप शॉर्टकट, जिससे डेस्कटॉप पे इस सॉफ्टवेयर को स्टार्ट करने का डायरेक्ट शॉर्टकट मुझे मिल जाए। उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद इंस्टॉल बटन। बहुत ही सिंपल इंस्टॉलेशन है, दो क्लिक और इंस्टॉलेशन कंप्लीट दोस्तों। जैसे इंस्टॉल होगा launch hitech bill software finish. तो जैसे इंस्टॉल करोगे आपके सामने ये स्क्रीन आएगी और स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा है कि अगर आप इसे फ्री यूज़ करना चाहते हो तो आराम से कीजिए, क्योंकि इसमें 50 बिल्स आप पर मंथ बना सकते हैं ट्वेंटी प्रोडक्ट को ऐड करके। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि सॉफ्टवेयर को एक्टिवेट करें तो फुल वर्जन भी आप ले सकते हैं, इसकी प्राइसेस वेबसाइट पे आपको दी है। फिलहाल तो मैं फ्री लिमिटेड वर्जन के साथ क्विक स्टार्ट कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आपका बिजनेस छोटा है और 50 बिल मंथली आपके बन रहे हैं तो आप इसे यहाँ पे क्लिक करके स्टार्ट कर सकते हैं, फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप स्टार्ट करोगे आपके सामने आ रहा है welcome to the world of hitech. आपको सबसे पहले ये स्क्रीन दिखाई दे रही है जो कि है कंपनी क्रिएशन। यहाँ पे आपकी कंपनी की इंफॉर्मेशन आपको भरनी है, जैसे कंपनी के बिजनेस का नाम, सिटी, स्टेट, फोन नंबर और बाकी सारी डिटेल्स। तो मैं यहाँ पे मेरी सारी डिटेल्स यहाँ पे फटाफट भर रहा हूँ, जो कि स्पीड में वीडियो चल रहा है आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन मैंने भर दी, जैसे कि एड्रेस डिटेल्स एंड ऑल। यहाँ पे पैन नंबर, जीएसटी भी आप भर सकते हैं और कंपनी लोगो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और कंपनी लोगो में मैं यहाँ पे कोई भी कंपनी लोगो मेरा ले रहा हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैंने एक कंपनी लोगो ले लिया है और उसके बाद पेपर साइज क्या होनी चाहिए प्रिंट की वो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, print size A four, A five वगैरह वगैरह। तो पेपर साइज सेलेक्ट करने के बाद save and go to dashboard. ये इंफॉर्मेशन मैंने कंपनी की सारी सेव की और मैं अभी डैशबोर्ड में जाना चाहता हूँ। मेरी कंपनी यहाँ पे क्रिएट हो रही है। कंपनी क्रिएशन बहुत ही सिंपल था जो कि हमने यहाँ पे बना लिया। सो जैसे ही कंपनी क्रिएट करोगे आपके सामने ये डैशबोर्ड आएगा, दिखाई दे रहा है आपको दोस्तों। और ये डैशबोर्ड यूज करना बहुत ही सिंपल है, मतलब आपको बस यहाँ पे सामने ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, बस क्लिक करो, इनवॉइस बनाओ, दैट्स इट. अगर आपको सेल्स इनवॉइस बनाना है तो यहाँ पे सेल्स इनवॉइस और न्यू इनवॉइस बटन पे आप क्लिक करोगे। लेकिन अगर आपको सेल्स invoices के अंदर जो स्टॉक आइटम होते हैं वो ऐड करने हैं तो उसके लिए आप यहाँ पे जाकर मास्टर में जाकर आप स्टॉक आइटम ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। और स्टॉक आइटम के अंदर जो ब्रांड मास्टर्स और ग्रुप मास्टर्स की रिक्वायर्ड रहती है वो यहाँ से आप बना सकते हैं। लेकिन ये अलग-अलग बनाने से अच्छा जब मैं प्रोडक्ट बनाऊंगा तब उसके साथ ये सारी चीज़ें हम क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं डायरेक्टली ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ कि इसमें प्रोडक्ट कैसे ऐड करते हैं। तो प्रोडक्ट में सबसे पहले हम ग्रुप का नाम लेंगे, राइट। तो यहाँ पे मैंने सपोज मॉनिटर ग्रुप का प्रोडक्ट लिया। मॉनिटर के अंदर अलग अलग प्रोडक्ट आने वाले, जैसे 21 इंच मॉनिटर, 26 इंच मॉनिटर। तो इस तरह के मॉनिटर ऐड करने वो हमारे स्टॉक आइटम के नाम हो गए। लेकिन पहले मॉनिटर उसका ग्रुप है तो ये ग्रुप मैं क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पे क्रिएट करने के लिए मैसेज आ रहा है, इसे हम येस करेंगे क्योंकि ये ग्रुप हमारे इसके अंदर अवेलेबल नहीं है हमारे स्टॉक के अंदर। तो ये ग्रुप हम तैयार कर रहे हैं और ग्रुप के लिए जो भी मतलब इस मॉनिटर आइटम के लिए जो टैक्स एप्लीकेबल होने वाला है वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ इसके लिए नाइन परसेंटेज टैक्स एप्लीकेबल हो रहा है, तो C G S T G S T nine nine, तो आई जी एस टी हो जाएगा एटीन परसेंटेज। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली नाइन लिखते ही दिखाई दे रहा है आपको, आ रहा है। इसे आप सेव कीजिए। अगर इसमें एच एस एन कोड वगैरह है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं।
तो मैंने इसे सेव कर दिया है। सेव करने के बाद group monitor added successfully okay कीजिए। यहाँ पे मॉनिटर ग्रुप आपको दिखाई दे रहा है। अब आपको नेक्स्ट टाइम मॉनिटर ग्रुप के जो भी आइटम्स ऐड करने हैं उस टाइम पे मॉनिटर ग्रुप दोबारा क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। ये ड्रॉप डाउन में आपको मिल जाएगा। जितने भी आप ग्रुप क्रिएट करोगे ये ड्रॉप डाउन में आपको यहाँ पे मिलेंगे। उसके बाद ब्रांड का नाम लेते हैं। सपोज ये एल ब्रांड का मॉनिटर है तो ये एल ब्रांड मैं जैसे टाइप करूँगा और टैब बटन प्रेस करूँगा तो आपको दिखाई दे रहा है ये एल ब्रांड क्रिएट करने के लिए आ रहा है। यहाँ पे भी यस कीजिए, ओके कीजिए। उसके बाद आइटम कोड, आइटम का कोई कोड है तो वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। सपोज ये समथिंग कोड है, मैं एग्जांपल के लिए डाल रहा हूँ। प्रोडक्ट का नाम यहाँ पे आप डाल सकते हैं। अभी प्रोडक्ट का नाम है जैसे 21 इंच मॉनिटर। प्रोडक्ट का नाम ऐड किया मैंने और प्रिंट नेम भी यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद प्रोडक्ट की परचेस प्राइस, परचेस प्राइस इस मॉनिटर की 5000, सेल्स प्राइस मैंने रखी है इसकी 6500, 1500 मुनाफा हम यहाँ पे कमाएंगे। प्राइस डिटेल ऐड करने के बाद स्टॉक एंड यूनिट डिटेल्स आएगी, जहाँ पे प्रोडक्ट का यूनिट हम यहाँ पे टाइप करेंगे। आप टाइप भी कर सकते हैं या इस ड्रॉप डाउन में से आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे ढेर सारी यूनिट आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये प्रोडक्ट पीसेस में जा रहा है तो पीसेस, नंबर्स में जा रहा है तो नंबर्स एन ओ एस आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसकी ओपनिंग स्टॉक आपके पास कितनी अवेलेबल है, मेरे गोडाउन में इसके 100 क्वांटिटी अवेलेबल है। तो देखिए इसका टोटल ओपनिंग स्टॉक का वैल्यू भी यहाँ पे ऑटोमेटिक आ रहा है। टैक्स रेट के हिसाब से यहाँ पे डिटेल्स भी आ रही है और यहाँ पे आप अदर डिटेल्स भी भर सकते हैं अगर आपको भरना है, जैसे डिस्काउंट वगैरह, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। वन क्लिक सेल्स के लिए इसे यूज़ करना है तो वन क्लिक सेल के लिए आप इसे चेक कर सकते हैं, जिससे आप पीओएस में यूज़ कर सकते हैं, पॉइंट ऑफ सेल के अंदर, राइट। तो इसके बाद यहाँ पे आपको इसे सेव बटन पे क्लिक कर देना है। फाइनली ये स्टॉक आइटम हमारा ऐड हो जाएगा 21 इंच मॉनिटर। तो ये मैंने ऐड कर दिया है और ओके कर रहा हूँ मैं। ये ऐड होने के बाद और कोई स्टॉक आइटम ऐड करना है तो यहाँ पे फिर से विंडो आ रही है, आप ऐड कर सकते हैं। मैं इसे फिलहाल क्लोज कर रहा हूँ। स्टॉक आइटम तो ऐड करना जान लिया हमने। अब हम एक सेल इनवाइस भी तैयार करते हैं। तो देखिए सेल्स इनवाइस तैयार करने के लिए सेल में जाइए, न्यू इनवाइस यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। आपके सामने इनवाइस का एक स्क्रीन आ रहा है। इसके अंदर आपको पहले जीएसटी बिल है या नॉन जीएसटी बिल है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे इनवाइस नंबर ऑटोमेटिक आ रहा है, वो आप कस्टमाइज करना चाहते हो तो आप कस्टमाइज कर सकते हैं, राइट। इनवाइस नंबर भी यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। डेट कौन सी वाउचर की आप बैक डेट भी ले सकते हैं या फिर आगे की डेट भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे दिया करंट डेट ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ रही है। स्टेट आप सिलेक्ट करोगे, आपको स्टेट की जरूरत है, स्टेट जैसे सिलेक्ट करोगे वैसे टैक्स में भी यहाँ पे चेंजेस हो जाएंगे। C G S T, S G S T आएगा, सेम स्टेट रहेगा और आई जी एस टी रहेगा अगर अदर स्टेट रहेगा वो ऑटोमेटिक आएगा। उसको स्टेट फिल करने के बाद यहाँ पे राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है कि भाई ये बिल कैसे है, bill to cash like cash bill है या फिर क्रेडिट, मतलब कस्टमर का नाम आएगा वहाँ पे क्रेडिट बिल। तो क्लाइंट अकाउंट यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लाइंट का कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ पे ऐड करना है। जैसे मैं एग्जांपल के लिए कोई कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ और क्लाइंट का नाम यहाँ पे ऐड करना है। जैसे नाम ऐड करोगे are you sure create the client, ये भी ऑप्शन आपके लिए आएगा। टैब बटन प्रेस करते ही ये ऑप्शन आता है, यस कीजिए।
क्लाइंट का एड्रेस ऐड कर सकते हैं, क्लाइंट का जीएसटी नंबर और ये सारी चीज़ें ऐड कीजिए। तो पार्टी की डिटेल्स यहाँ पे भरने के बाद आपके पास बारी आती है स्टॉक आइटम की डिटेल्स भरने की, जिसमें पर्टिकुलर्स में आइटम टैग या आइटम कोड से आप आइटम को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, अगर आपको आइटम का नाम पता है तो उसका नाम का बस पहला अल्फ़ाबेट लिख दो, आइटम ड्रॉप डाउन में दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है 21 इंच मॉनिटर जो कि हमने यहाँ पे लिया है ऑलरेडी यही आइटम। और कोई नया आइटम है तो ऐड आइटम बटन पे क्लिक करके आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे क्वांटिटी कितनी ऐड करनी है वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। सेल्स प्राइस आ रही है, डिस्काउंट अगर देना है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। टैक्स रेट यहाँ पे ऑटोमेटिक आ रहा है और टोटल अमाउंट भी आ रही है। उसके बाद आप इसे डायरेक्टली कंट्रोल ए बटन करके इस प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं। कंट्रोल ए, ये यहाँ पे प्रोडक्ट ऐड हो चुका है। और आइटम ऐड करने तो आप ऐड आइटम पे जाकर आइटम क्रिएट कीजिए या यहाँ पे क्रिएट किए हुए आइटम्स को टाइप करके यहाँ पे ऐड करके नीचे एक के नीचे आइटम्स आ सकते हैं। ऐड आइटम्स करने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए कुछ एडिशनल कॉस्ट है, जैसे शिपिंग चार्जेस वगैरह है तो आप एडिशनल कॉस्ट वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे चेक करके वो कॉस्ट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। डिलीवरी टर्म्स और रिमार्क्स कुछ लिखना है तो वो भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स में पेमेंट मोड कौन सा है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और तो ये सारी डिटेल ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है C G S T H G S T detail stock item की। उसके बाद सेवन प्रिंट कीजिए। सेवन प्रिंट करने के बाद सिंपली आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये डिटेल्स ऐड हो चुकी है, सेव हो चुकी है और इनवॉइस आपके सामने दिखाई दे रहा है, राइट। यहाँ पे जो मैंने स्टार्टिंग में लोगो ऐड किया था, कंपनी की डिटेल्स ऐड कर दी थी, वो यहाँ पे आ रही है और इनवॉइस आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे जीएसटी इनवॉइस रेडी है आपके सामने। इस इनवॉइस को आप प्रिंट चाहिए तो प्रिंट यहाँ से कर सकते हैं, कौन से साइज़ में प्रिंट करना है और यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में लेना चाहते हैं या फिर आप इसे ईमेल करना चाहते हैं, व्हाट्सअप करना चाहते हैं, सारे ऑप्शंस यहाँ पे एक साथ दिए गए हैं आपको। यहाँ से आप इस इनवॉइस के साथ जो करना है वो कर सकते हैं। तो ये इतना सिंपल है कि आपको बस क्लिक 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 करते जाना है, डिटेल्स ऐड करते जानी और इनवॉइस जनरेट करना है। जो भी आप इनवॉइस क्रिएट करोगे उसका यहाँ पे तुरंत डैशबोर्ड में रिफ्लेक्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे डैशबोर्ड में आपको दिखाई दे रहा है ये कॉलम पहले नहीं था, अब आ चुका है। और ऐसे ही यहाँ पे अनपेड invoices वगैरह इस डैशबोर्ड में सारी डिटेल्स आपको सामने सामने मिल जाती है। वैसे आपको यहाँ पे कुछ क्विक एक्सेस दिए, जैसे कि इनवॉइस के लिए आप अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप न्यू इनवॉइस यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं, कोटेशन बनाना यहाँ से कर सकते हैं, परचेस वाउचर की एंट्रीज भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, एक्सपेंसेस की एंट्री, रिमाइंडर सेट कर सकते हैं, क्लाइंट की डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, पेमेंट इन हो रहा है, पेमेंट मिल रहा है तो यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं, यानी रिसिप्ट की एंट्री यहाँ पे होगी, और पेमेंट पे कर रहे हैं तो यहाँ पे एंट्री आप कर सकते हैं। अगर आपको परचेस बिल बनाना है तो सेम यहाँ पे भी जाकर कर सकते हैं। परचेस में ऐड परचेस बिल, आपके पास कोई परचेस बिल पड़ा है उसको देख के उसके अंदर की सारी डिटेल्स यहाँ पे, जैसे मैंने अभी सेल्स में भरी थी वैसे डिटेल्स आप यहाँ पे भरी है उसको भी आप सेव कर सकते हैं। आपको उस परचेस बिल को आपको प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं रहती है। हम सेल्स इनवाइस यहाँ पे प्रिंट करते हैं। यहाँ पे खास बात एक है कि आप यहाँ पे पर्टिकुलर रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। ऐड रिमाइंडर पे क्लिक कीजिए, जिससे भी आपको पेमेंट पर्टिकुलर डेट पे लेना है तो उसका रिमाइंडर यहाँ पे आप सेट करके रख सकते हैं। जो भी रिमाइंडर आप सेट करोगे, मैंने सपोज अभी ऐसा ही लिखा है कुछ भी, तो जो भी रिमाइंडर आप सेट करोगे यहाँ पे set reminder, I sure set reminder, reminder set successfully, वो आपको टूल्स में एक साथ सारे रिमाइंडर्स यहाँ पे मिल जाएंगे। जितने भी रिमाइंडर्स आपने सेट किए सारे रिमाइंडर्स आप टूल्स में देख पाओगे।
सेटिंग में यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको मिलने वाला है जो कि है इसका बिलिंग इंजन। बिलिंग इंजन में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है पॉइंट ऑफ सेल यानी पीओएस invoices भी जनरेट कर सकते हैं। पीओएस invoices यहाँ से जनरेट करने के लिए बस इंजन चेंज करना है। ये जनरल आपको इनवॉइस तैयार करना है जो कि हमारा अभी इनवॉइस बन रहा था वैसे, तो ये सेटिंग रखो। पॉइंट ऑफ सेल यानी कि क्विकली बिल देना, जैसे कि आप एक शॉप में जाते हो वहाँ पे तुरंत, जैसे मॉल में आप जाते हो तो वहाँ पे तुरंत आपको बिल मिल जाता है। तो क्विकली बिल देने के लिए जैसे किराना स्टोर में भी होता है तो किराना स्टोर में भी क्विकली बिल मिल जाता है आपको, तो वो बनाने के लिए आप यहाँ पे इसका इंजन में ये सेटिंग कर सकते हैं। तो ऐसे ढेर सारी सेटिंग्स इस सॉफ्टवेयर के अंदर अवेलेबल है, जैसे कि आप सेल्स इनवॉइस क्रिएट करो, परचेस करो, बैंकिंग ऐड करना है तो आप यहाँ से करो, एक्सपेंसेस की डिटेल ऐड करो, क्लाइंट यानी कस्टमर की डिटेल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं आप, स्टाफ है तो उसकी सैलरी डिटेल, उसकी अटेंडेंस रिपोर्ट, या आप तक बायोमेट्रिक मशीन भी इससे कनेक्ट कर सकते हैं आप। जी हाँ दोस्तों, तो उसकी भी डिटेल्स और हर एक रिपोर्ट्स को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। आपको ढेर सारे रिपोर्ट्स यहाँ पे डायरेक्टली मिलते हैं जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे अकाउंट्स है, कैश बुक है, बिजनेस बुक है, सेल्स है, क्लाइंट्स है, परचेसेस है, सप्लायर्स है, सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको एक साथ एक ही जगह पे मिलने वाली है रिपोर्ट्स के अंदर। और जीएसटी डिटेल्स भी आपको यहाँ पे, जीएसटी के रिटर्न्स की डिटेल्स भी यहाँ पे आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे बॉटम में कुछ आपको और ऑप्शंस दिए हैं, जैसे कि कुछ रिपोर्ट्स आपको डायरेक्टली मिलेंगे। आप अकाउंट लेजर्स देखना चाहते हैं क्लिक कीजिए, क्लाइंट लेजर देखना चाहते हैं तो आप देखिए यहाँ पे अजय शर्मा का मैंने एक लेजर तैयार किया था, मैंने ज़्यादा डिटेल्स नहीं ऐड की थी, लेकिन यहाँ पे वो लेजर आपको दिखाई दे रहा है। सारे लेजर यहाँ पे मिलेंगे आपको। बिजनेस बुक, कैश बुक यहाँ पे मिलेगा आपको। स्टॉक समरी आप देखना चाहते हैं यहाँ से आप पूरी स्टॉक समरी भी देख सकते हैं। स्टॉक के लिए बस आपको यहाँ पे ग्रुप को सिलेक्ट करना है, ग्रुप सिलेक्ट करके सर्च करना है तो उससे रिलेटेड स्टॉक आइटम की डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और ये सारे रिपोर्ट आप एक्सेल में भी ले सकते हैं, पीडीएफ में भी ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये एक्सेल फॉर्मेट में यहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाएगा। आप चाहिए तो पीडीएफ फॉर्मेट में लेना चाहते हो तो पीडीएफ फॉर्मेट में भी आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और अगर आपको बहुत सारे स्टॉक आइटम की यहाँ पे डिटेल्स ऐड करनी है एक साथ, आपको लगता है कि भाई एक एक स्टॉक आइटम मास्टर में जाकर कौन ऐड करते बैठेगा, राइट? तो उसके लिए आप टूल्स में जाइए, ध्यान से देखिए टूल्स में जाना है। टूल्स में जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है आपको इंपोर्ट आइटम्स, और यहाँ पे आपको क्लिक करना है आइटम्स पे। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे download a sample file right side में ऑप्शन मिल रहा है आपको, यहाँ से आप सैम्पल फाइल डाउनलोड कर लो। और जो सैम्पल फाइल आएगी इसको मैंने सैम्पल फाइल नाम दे दिया इस तरह से। अब इस सैम्पल फाइल को जब आप ओपन करोगे गाइज, तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ सैम्पल फाइल में इस तरह से दिखाई देगा, जहाँ पे आप सारी स्टॉक आइटम की डिटेल्स फिल करो। इस तरह स्टॉक आइटम की डिटेल्स यहाँ पे फिल करने के बाद सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल करो, और फिल करने के बाद इस फाइल को आप यहाँ से इंपोर्ट करो। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है सिलेक्ट फाइल फॉर प्रीव्यू, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ब्राउज पे क्लिक करना है और फाइल सिलेक्ट करनी है आपको कि जो भी सैम्पल फाइल जिसमें आपने डेटा भरा है वो आप यहाँ पे ओपन करो, प्रीव्यू शो करो, यहाँ पे स्टॉक आइटम दिखाई देंगे सारे के सारे, और उसके बाद उसे आप इंपोर्ट कर सकते हैं।
और यहाँ पे टूल्स के अंदर आपको बारकोड जनरेटर भी मिलेगा। अगर आप प्रोडक्ट के बारकोड जनरेट करना चाहते हैं जिससे आपका पीओएस क्विकली बने, पॉइंट ऑफ सेल्स invoices, तो इस बारकोड विंडो के अंदर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, आपका प्रोडक्ट का नाम सिलेक्ट करना है, यहाँ पे नंबर ऑफ लेबल, सपोज मैं लेबल्स दे रहा हूँ, यहाँ पे नंबर ऑफ लेबल्स वन, और यहाँ पे ऐड करना है। इसे ऐड करने के बाद यहाँ पे जनरेट बटन पे क्लिक करो और येस करो, आपको दिखाई देगा एक लेबल के साथ ये बारकोड यहाँ पे प्रिंट दिखाई दे रहा है। इसका प्रिंट आप निकाल सकते हैं। आप 10 लेबल निकालना चाहते हैं इसी प्रोडक्ट का तो आप 10 निकाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है कितने आपके पास स्टॉक आइटम अवेलेबल है उसके ऊपर आपको ये लेबल लगाने हैं। तो करना क्या है, सिंपल टूल्स में जाओ, बारकोड जनरेटर में जाओ, प्रोडक्ट का नाम सेलेक्ट करो, नाम सेलेक्ट करते कितने लेबल्स, आपको 10 लेबल चाहिए, ऐड करो और जनरेट करो। आपको यहाँ पे 10 लेबल आपको मिल जाएंगे, दिखाई दे रहा है 10 लेबल, बारकोड उसी प्रोडक्ट के 10 लेबल आपको मिल रहे हैं। तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर। तो दोस्तों मैंने इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की सॉफ्टवेयर की, अगर आपको अच्छा लगा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी लिंक दी है जहाँ से फ्री ट्रायल डाउनलोड कर सकते हैं। जो फ्री वर्जन है उसमें आपको 50 बिल मंथली मिलते हैं। अगर आपका छोटा सा बिजनेस है तो आप इसे इस्तेमाल करना शुरू कीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़्यादा बिल है तो आप यहाँ पे लिमिटेड वर्जन के अलावा यहाँ पे क्लिक करें और अपग्रेड करें। यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिया है या इसके वेबसाइट पे जाए जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से भी आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो ये एक डिटेल इन्फॉर्मेशन थी, कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye guys.